अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अलाया हेल्दी कुजीन में वेलकम करती हूँ आपको। आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान झटपट सी बन जाने वाली विंटर स्पेशल ये शलजम और मटर की भुजिया। बनानी बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी। ब्रेकफास्ट में तो ये पराठों के साथ बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चलिए आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। हाफ़ कप ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, उसमें एक टीस्पून ज़ीरा मैंने डाल दिया है। ज़ीरा जैसे ही थोड़ा सा क्रैकल होगा तो इसमें मैं बाकी के स्पाइसेस ऐड करूँगी। सात आठ मेरे पास यहाँ साबुत लाल मिर्चें थी जिन्हें मैंने तोड़ के दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था। एक टेबल स्पून सूखा धनिया है और क्वार्टर टी स्पून कलौंजी है। हल्का सा इसको क्रैकल करूँगी और यहाँ पर मटर है मेरे पास हाफ़ कप और चार शलजम थे जिन्हें मैंने छील के बारीक बारीक सा काट लिया और अच्छी तरह से धो के मैंने इसमें ये सब चीज़ें शामिल कर दी हैं। सब मसालों के साथ इन दोनों चीज़ों को मैं सब्जियों को अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। बहुत ही टेस्टी भुजिया बन के ये तैयार होगी और झटपट सी बड़ी क्विक और इजी सी रेसिपी है। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। अच्छी तरह से मिक्स करूँगी इन मसालों में मैं शलजम को और मटर को। और यहाँ पर मेरे पास अब कुछ चीज़ें हैं जिसमें मेरे पास दो मीडियम साइज़ के प्याज है, दो ही मीडियम साइज़ के मेरे पास टमाटर थे और चार पांच हरी मिर्चें थीं। डायरेक्ट मैंने इसमें ये ऐड कर दिया है। सब चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। हरी मिर्चें और कुटी हुई लाल मिर्चें, जैसे मैंने साबुत लाल मिर्चें ली थी तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और हल्का हल्का इनको मैं फ्राई करती रहूँगी। मीडियम टू लो हीट पे ही इसको फ्राई करना है हमने। यहाँ पर कुछ स्पाइसेस हैं जो इसमें ऐड करूँगी। हाफ़ टी स्पून हल्दी का इसमें जाएगा और एक टीस्पून मैं इसमें नमक का शामिल कर दूँगी। नमक भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बस यही सिर्फ हमारे स्पाइसेस थे इसमें। हर चीज़ हमने ऐड कर दी और बस अब अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे। सब चीज़ों को मैं थोड़ा सा भून लूँगी। फटाफट से बन जाने वाली रेसिपी है। नाश्ते में आप इसको बनाएं और पराठों के साथ इसको एंजॉय करें। जल्दी से ये बन भी जाएगी और बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होगी। देखिए सब चीज़ें अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर ली हैं, फ्राई कर लिया इन सब चीज़ों को मैंने। यहाँ पर अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तकरीबन हाफ ग्लास मैंने इसमें पानी का डाल दिया है ताकि जो शलजम और मटर हैं वो अच्छे से गल जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। हमें शलजम को बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है। यहाँ पर मैंने आंच इसकी तेज़ कर दी थी ताकि अच्छी तरह से जल्दी जल्दी ये पकना स्टार्ट हो। पानी में जैसे उबाल आएगा तो फिर मैं इसकी जो फ्लेम है वो लो कर दूँगी बिल्कुल।
फिर हम इसे लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे उस वक्त तक जब तक कि हमारे जो शलजम है वो अच्छी तरह गल नहीं जाएंगे। हाई फ्लेम पर देखिए अच्छे से ये पकना स्टार्ट हो गए हैं। मटर और शलजम एक साथ ही गल जाएंगे दोनों। और अब यहाँ मैं इसको ढककर पकाऊंगी इतनी देर जितनी देर तक हमारी ये शलजम और मटर अच्छे से गल नहीं जाते। आठ दस मिनट लगेंगे इस प्रोसेस में। ये देखिए, लेकिन अभी थोड़ी सी कसर और थी, मैं इसे ढक दूँगी। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और अपना फ़ीडबैक मुझे देना है। मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो फ़ौरन आपको मिल सके। अब आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से हमारे जो शलजम है वो गल चुके हैं। थोड़ा थोड़ा सा मैं चम्मच से इसको प्रेस करती रहूँगी ताकि ये अच्छी तरह से घुल जाए। फ्लेम यहाँ मैंने तकरीबन मीडियम टू हाई कर दी थी। शलजम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन मैं इसको चम्मच से इसलिए तोड़ रही हूँ कि ताकि ये सब घुल जाए अच्छी तरह से। मटर पे आपने चम्मच ज़्यादा नहीं चलाना और जब मिक्सिंग करेंगे तो मटर बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। बस अच्छी तरह से शलजम को आप मिक्स करते रहें, तोड़ते रहें जहाँ से हैं मोटे थोड़े से। और ये देखिए आपके सामने मटर हमारे साबुत हैं और शलजम अच्छी तरह से घुल चुके हैं। बस भुनाई मैंने इसकी इतनी देर करनी है कि पानी जो है वो सारा अच्छे से खुश्क हो जाए। थोड़ा सा मैं इसमें हरा धनिया ऐड कर दूँगी। बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें शामिल करेंगे। और लीजिए हमारी मज़ेदार सी शलजम की जो और मटर की भुजिया है वो तैयार हो चुकी है। आप इसको एंजॉय करें लंच में, डिनर में, ब्रेकफास्ट में, पराठों के साथ, तंदूर की रोटियों के साथ, बहुत टेस्टी लगेगी ये। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो फ़ौरन आपको मिल सके। फिर मिलूँगी इंशाअल्लाह आपसे किसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा हरा धनिया इस पर और डाल दूँगी। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़।